दोस्तों, चैनल पर 1000 Subscribers complete hone ke baad channel पर कई सारे बेनिफिट हम लोगों को मिल जाते हैं। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे यूट्यूब की तरफ से भी कई सारी ऐसी फैसिलिटीज़ चैनल पर प्रोवाइड कर दी जाती हैं जब चैनल पर 1k Subscribers complete हो जाते हैं। दोस्तों, 1k Subscribers complete होते ही चैनल पर छः ऐसे बेनिफिट हम लोगों को देखने को मिलते हैं जो आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं सब कुछ डिटेल में बताने वाला हूँ। वैसे दोस्तों, कई लोगों को ये पता है कि 1k Subscribers complete hone ke baad channel पर लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं और community tab का ऑप्शन भी जो है एनेबल कर दिया जाता है। लेकिन बहुत से चैनल ऐसे हैं जिनके चैनल पर 1k Subscribers complete hone ke baad भी उनके चैनल का लाइव स्ट्रीम एनेबल नहीं होता है और उनके चैनल पर community tab का ऑप्शन भी एनेबल नहीं किया जाता है। तो ये कौन से चैनल है और क्यों नहीं एनेबल किया जाता है, ये सब कुछ इस वीडियो में आप लोगों को मैं डिटेल में समझाने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक का पूरा जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, मेरा नाम है राज और आप देख रहे हैं Raj Pasi YouTube channel. Dosto channel पर पहली बार आए हो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, 1k Subscribers complete होते ही चैनल पर जो पहला बेनिफिट मिलता है वो ये कि आप लोगों के चैनल पर जैसे ही 1k Subscribers complete होते हैं उसके 24 घंटे के बाद आप लोगों के चैनल पर लाइव स्ट्रीम का ऑप्शन जो है एनेबल कर दिया जाता है ऑटोमेटिक। तो दोस्तों, यहाँ पे कई सारे केस में ऐसा होता है कि कई लोगों के चैनल पर 1000 Subscribers complete हो जाते हैं लेकिन उनके चैनल का जो लाइव स्ट्रीम का ऑप्शन होता है उसे एनेबल नहीं किया जाता है यूट्यूब की तरफ से। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहता हूँ कि जो यूट्यूब की कॉपा पॉलिसी आई हुई है उसके तहत अगर आप लोगों ने अपने चैनल पर मेड फॉर किड्स सेलेक्ट किया हुआ है गलती से, तो आप लोगों के चैनल पर जो लाइव स्ट्रीम का ऑप्शन है उसे एनेबल नहीं किया जाएगा। तो अगर आप लोग बच्चों से रिलेटेड कोई वीडियोस नहीं बनाते हो तो आप लोगों को नोट मेड फॉर किड्स पे सेलेक्ट करना होगा। लेकिन अगर आप लोग बच्चों से रिलेटेड कोई वीडियोस बनाते हो तो आप लोगों को मेड फॉर किड्स पे रहने देना है, लेकिन आपके चैनल पर जो लाइव स्ट्रीम का ऑप्शन है उसे एनेबल नहीं किया जाएगा यूट्यूब की तरफ से। तो दोस्तों, अभी आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा कि आपके चैनल पर 1k Subscribers complete hone ke baad जो लाइव स्ट्रीम का ऑप्शन है उसे एनेबल क्यों नहीं किया जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पे दूसरे बेनिफिट की तरफ चलते हैं। जैसे ही आपके चैनल पर 1k Subscribers complete होते हैं, आपके चैनल पर जो कम्युनिटी पोस्ट शेयर करने का ऑप्शन आता है वो भी एनेबल कर दिया जाता है यूट्यूब की तरफ से। लेकिन यहाँ पे अगर आप लोगों के चैनल पर कम्युनिटी पोस्ट शेयर करने का ऑप्शन नहीं मिलता है तो आप लोगों को एक बार फिर से चेक कर लेना है कि आपने गलती से मेड फॉर किड्स पे सेलेक्ट तो नहीं ना किया है। अगर आप लोगों का चैनल बच्चों से रिलेटेड नहीं है तो आप लोगों को नोट मेड फॉर किड्स पे सेलेक्ट करना है। दोस्तों, यहाँ पे जो तीसरा बेनिफिट है, इसमें अगर आप लोगों के चैनल पर 1k Subscribers complete होते हैं तो आपके चैनल पर जो super chat का ऑप्शन होता है उसे भी एनेबल कर दिया जाता है। super chat से आप लोगों को ये बेनिफिट है कि जैसे ही आप लोग लाइव करोगे अपने चैनल पर, अगर कोई भी आपसे खुश होता है, आपकी वीडियोस उनको पसंद आती है, तो वो आपको कुछ पैसे सेंड कर सकते हैं super chat के तहत। जैसे कि कोई दस रुपये, बीस रुपये, सौ रुपये, हज़ार, दो हज़ार ऐसे करके आप लोगों को super chat सेंड कर सकते हैं। तो super chat का ऑप्शन भी आप लोगों के चैनल पर जब 1k Subscribers complete हो जाता है तब आप लोगों के चैनल पर अनेबल कर दिया जाता है। लेकिन आप लोगों का चैनल भी साथ में मोनेटाइज होना चाहिए।
उसके लिए आप लोगों के चैनल पर जो भी वीडियोस अपलोड हैं, उनसे मिलाकर जो 4000 घंटे का वॉच टाइम होता है, वो सभी कंप्लीट होने के बाद जब आपका चैनल पूरी तरीके से मोनेटाइज हो जाता है, तब जाके आप लोगों के चैनल का जो super chat ऑप्शन आता है, उसे एनेबल कर दिया जाता है। और दोस्तों, यहाँ पे जो अगला बेनिफिट है, वो ये कि आप लोगों के चैनल पर जब 1k subscribers complete हो जाता है और आप लोगों की सभी वीडियो से मिला के जो 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट होता है, ये दोनों चीज़ें कंप्लीट होने के बाद आप लोगों का जो चैनल होता है, वो यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम के लिए एलिजिबल हो जाता है। दोस्तों, अगला जो बेनिफिट है, इसमें आप लोगों को कॉपीराइट मैच टूल प्रोवाइड कर दिया जाता है यूट्यूब की तरफ से। दोस्तों, कॉपीराइट मैच टूल से आप लोग ये पता लगा सकते हो कि आपके चैनल का वीडियो किसी और बंदे ने डाउनलोड करके अपने चैनल पर कितना परसेंट उसे यूज़ किया है, तो इसके तहत आप लोग उसके चैनल पर कॉपीराइट भी दे सकते हो। दोस्तों, अगला जो बेनिफिट है, इसके लिए आपका चैनल मोनेटाइज भी होना चाहिए। अगर आप लोगों का चैनल मोनेटाइज है तो आप लोगों को सपोर्ट चैट का एक ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपके चैनल पर कोई भी दिक्कत या परेशानी आती है तो आप लोग जो है यूट्यूब से चैट करके अपने प्रॉब्लम का जो है सोल्यूशन ले सकते हो यूट्यूब से। और दोस्तों, लास्ट में एक बेनिफिट मैं और आपको बताना चाहता हूं कि अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो मोनेटाइज होने के लिए आपके चैनल पर तो 1k Subscribers तो होना ही चाहिए। तो अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो आपके चैनल पर एक और बेनिफिट मिल जाता है, उसका नाम है Support email. यानी कि अगर आपके चैनल पर कोई भी दिक्कत या परेशानी आती है तो आप लोग जो है यूट्यूब से डायरेक्टली मेल करके अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ले सकते हो। सो आई होप कि आज का ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे काफ़ी मोटिवेट करता है। और दोस्तों, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही।